नमस्कार दोस्तों, Hindi Sadhan चैनल में आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। आज के वीडियो में अज्ञेय की कविता यह दीप अकेला, इसका व्याख्या हम करेंगे। आइए यह दीप अकेला कविता के बारे में जानते हैं। यह दीप अकेला कविवर अज्ञेय जी की प्रसिद्ध कविताओं में से एक है। जैसा कि आप जानते हैं कि अज्ञेय एक मनोविश्लेषणवादी और व्यक्तिवादी कवि है और इस कविता का प्रकाशन एवं संकलन नई दिल्ली के आल्पस कहवा घर में 18 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को बाबरा अहेरी नामक कविता संग्रह में किया गया है। अब कविता का उद्देश्य के बारे में हम जान लेते हैं। कविता का यह संदेश है कि व्यक्ति और समाज दोनों एक दूसरे के अभिन्न रूप से जुड़े हुए हैं। व्यक्ति के गुण, उसकी प्रतिभा, उसका कौशल और उसकी रचनात्मकता समाज के काम आनी चाहिए। जिस तरह से एक अकेले दीपक के जलने से बेहतर है कि वह कतार में शामिल होकर जले, उसी तरह व्यक्ति को भी समाज से जुड़कर अपने जीवन को सार्थक बनाना चाहिए। अकेला कोई भी कितना भी पूर्ण और समृद्ध क्यों न हो, वह सार्थक नहीं हो सकता है। इस कविता में दीपक प्रतिभाशाली व्यक्ति का प्रतीक है और दीपक की पंक्तियाँ समाज का प्रतीक है। इससे उसकी महत्ता और सार्थकता बढ़ जाती है। आइए कविता की पंक्तियों को देखते हैं। पंक्ति कुछ इस प्रकार से है। यह दीप अकेला स्नेह भरा है, इसको भी पंक्ति दे दो। तो हम कविता की पूरा पंक्तियों को नहीं पढ़ रहे हैं, आप पूरी पंक्तियों को देख लीजिएगा। व्याख्या के तरफ आप देख सकते हैं और व्याख्या को आप अच्छे से समझ लीजिए ताकि आपको इस कविता की व्याख्या और कविता में कवि ने क्या संदेश देना चाहा है ये आप समझ सकें। आइए पंक्ति कुछ इस प्रकार से है। यह दीप अकेला स्नेह भरा है, इसको भी पंक्ति दे दो। व्याख्या कुछ इस प्रकार से है। कवि कहते हैं कि यह जो दीपक रूपी प्रतिभाशाली व्यक्ति है वह अकेला है। यह तेल अथवा ऊर्जा से भरा हुआ है। अकेला है लेकिन वह तेल अथवा ऊर्जा से भरा हुआ है और तेल ऊर्जा से भरा होने के कारण इसे थोड़ा गर्व भी हो गया है और यह अपने मस्ती में चूर भी है। इसे भी समाज रूपी पंक्ति में शामिल कर देना चाहिए जिससे इसके गुण समाज के काम आ सके, जिससे इसका जीवन भी सार्थक हो सके। अगली जो पंक्ति है वह कुछ इस प्रकार से है। यह जन है गाता गीत जिन्हें, यह मैं स्वयं विसर्जित। व्याख्या कुछ इस प्रकार से है।
यह ऐसा व्यक्ति है या ऐसा गायक है जो अनोखे गीत गाता है या रचता है, जिसे कोई और नहीं रच सकता। यह उस गोतेखोर की तरह है जो अपने सच्चे विचारों के मोती चुन कर लाता है, जिसे और कोई भी कुशल व्यक्ति नहीं ला सकता। अर्थात जिस तरह गोताखोर पानी में जाकर मोती चुन कर लाता है, उसी तरह व्यक्ति भी इतना कुशल है कि वह अपने विचारों के मोती को चुन कर लाता है। अगली जो पंक्ति है वो कुछ इस प्रकार से है। यह जन है गाता गीत जिन्हें यह मैं स्वयं विसर्जित। यह ऐसा व्यक्ति है या ऐसा गायक है जो अनोखे गीत को रचता है। यह प्रतिभाशाली व्यक्ति उस यज्ञ की लकड़ी की तरह है जो खुद जलकर भी वातावरण में पवित्रता को फैलाता रहता है, अर्थात विचारों के क्रांति की अनोखी आग लगा सकता है, लोगों को प्रभावित कर सकता है। इसके समान कोई दूसरा नहीं है। यह दीपक रूपी प्रतिभाशाली व्यक्ति मुझसे भी जुड़ा हुआ है। यह मेरा अपना है क्योंकि यह मेरी ही तरह निरंतर सक्रिय रहता है और मैं भी इस दीपक के माध्यम से समाज के प्रति अपने आप को समर्पित करता हूँ, अपनी प्रतिभा समाज पर न्यौछावर कर रहा हूँ। अगली जो पंक्ति है कुछ इस प्रकार से है। यह दीप अकेला स्नेह भरा है, इसको भी पंक्ति दे दो। यह दीप अकेला ऊर्जा से भरा हुआ है, यह अभिमान से भरा है, अपनी ही मस्ती में चूर है, लेकिन इसे भी समाज रूपी पंक्ति को अर्पित कर देना चाहिए ताकि इसकी सार्थकता बढ़ जाए। पंक्ति कुछ इस प्रकार से है। यह मधुर है स्वयं काल की मौन, इसको भी शक्ति दे दो। व्याख्या कुछ इस प्रकार से है। यह प्रतिभाशाली व्यक्ति मधु यानी शहद के समान है, जिसे स्वयं समय रूपी काल अर्थात मधुमक्खियों ने जमा किया है। जिस प्रकार शहद बनने में समय लगता है, उसी प्रकार रचनाओं को भी बनने में समय लगता है। ये दही और मक्खन के समान है जो असाधारण है। जीवन कामधेनु की तरह है जो हमारी सभी इच्छाओं को पूरा कर देता है, अर्थात ये प्रतिभाशाली व्यक्ति दही या मक्खन की तरह है। ये जीवन रूपी कामधेनु के अमृत के समान पवित्र दूध के जमने से या मथने से बना है। इसीलिए यह महत्वपूर्ण है कि जिस प्रकार दही और मक्खन बनने की प्रक्रिया लंबी होती है, उसी प्रकार से सृजनशील व्यक्ति भी बहुत ही लंबी प्रक्रिया से गुजरता है।
इसके व्यक्तित्व के निर्माण में बहुत समय लगता है। यह प्रतिभाशाली व्यक्ति बीज से निकलने वाली अखुए के समान है। यह धरती की कठोर परतों को चीरता है और सूरज की ओर बहुत ही निडर होकर देखता है। भाव यह है कि यह सत्य से आंखें मिलाने का साहस करता है। यह प्रकृति से उत्पन्न है, सच्चा है और विकार रहित है। ये अपने आप उत्पन्न हुआ है, यह किसी से भी जुड़ा हुआ नहीं है। इस व्यक्ति को शक्ति दे देना चाहिए ताकि समाज की शक्तियों का विस्तार हो सके। अगली जो पंक्ति कुछ इस प्रकार से है, यह वह विश्वास जिज्ञासा प्रबुद्ध सदा श्रद्धामय, इसको भी शक्ति दे दो। व्याख्या कुछ इस प्रकार से है। कवि इस पंक्तियों में कहना चाहते हैं कि सृजनशील व्यक्ति हर परिस्थिति में अपना धीरज बनाए हुए रखते हैं। उसकी मौलिकता कभी भी खत्म नहीं होती। वह किसी के सामने अपने घुटने नहीं टेकता, क्योंकि उसके भीतर की भावना अच्छी होती है, उसके अंदर का विश्वास शुद्ध होता है। वह छोटा होने पर भी नहीं घबराता और नहीं भागता। उसका विश्वास इतना गहरा है कि कोई दूसरा व्यक्ति उसे नाप नहीं सकता। कई बार व्यक्ति निंदा का शिकार हो जाता है, उसे समाज में कई बार अपमानजनक शब्द भी सुनने पड़ते हैं, मगर वह कभी भी हार नहीं मानता। वह इस धुएं में भी तरुता से भरा हुआ रहता है, हमेशा सतर्क और सावधान रहता है। उसकी आंखें हमेशा अनुराग से भरी हुई होती है। वह अपनी बाहें उठाकर लोगों को अपनाने के लिए तैयार रहता है। इसके भीतर जो अपनापन का भाव है वह कभी भी ख़त्म नहीं होता है। उसमें हमेशा कुछ जानने और पहचानने की जिज्ञासा बनी रहती है। जीवन के प्रति वह श्रद्धा से भरा हुआ रहता है। इस व्यक्ति को भी शक्ति दे दो, अर्थात इसे भी समाज से जोड़ देना चाहिए, जिससे समाज आध्यात्मिक रूप से जुड़ा रहे और उसकी आस्था समाज के काम आ सके। अर्थात यह जो दीपक रूपी प्रतिभाशाली व्यक्ति है वह अकेला है। यह तेल अथवा ऊर्जा से भरा हुआ है, इस कारण इसे यह तेल अथवा ऊर्जा से भरा हुआ है, जिस कारण इसे थोड़ा गर्व है और यह अपनी मस्ती में चूर भी है। इसे भी समाज रूपी पंक्ति में शामिल कर देना चाहिए, जिससे इसके गुण समाज के काम आ सके। इससे इसका जीवन भी सार्थक हो सकेगा और समाज की प्रगति कर सकेगा। निष्कर्ष, कवि ने व्यक्ति के महत्व को समाज से जोड़कर देखा है। दीपक, दीप व्यक्ति का प्रतीक है और पंक्ति समाज का प्रतीक। कविता पर प्रयोगवादी शैली का प्रभाव है। इसमें तत्सम शब्दावली का प्रयोग हुआ है। कवि इस कविता में स्वयं को इसी व्यक्तित्व रूप में अर्जित करते हुए समाज में स्वयं को विसर्जित कर देना चाहते हैं। तो इस प्रकार से आज के इस वीडियो में हमने यह दीप अकेला कविता की व्याख्या को देखा। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट के माध्यम से अवश्य बताएं। वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो लाइक कर लें। चैनल को सब्सक्राइब कर ही लिए होंगे, अगर नहीं किए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए सभी को तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।